दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है उन लोगों के लिए जो कि इंडिया में रहकर f&O trading करना चाहते थे। अब f&O trading के ऊपर क्या होगा, सेबी के नए नए रूल आते हैं। लाइक सुबह सुबह सेबी उठता है और सेबी कहता है आज कुछ तूफानी करते हैं, तो उस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर वो नए नए रूल लेके आता है। और जैसा कि वो हमेशा बोलता है कि मैं रिटेल ट्रेडर को बचाना चाहता हूँ, एंड रिटेल ट्रेडर कंफ्यूज है कि भाई मुझको बचाना चाहते हो, कैसे कैसे पॉसिबल है कि इस तरीके से मैं बच पाऊंगा। अब काफ़ी सारे लोग trading के अंदर ना काफ़ी सारी चीज़ें ये मान के चलते हैं कि trading ना एक ऐसी चीज़ होती है कि कंपनी से सीधा पैसा आता है वगैरह वगैरह। ऐसा नहीं होता। आपको लगता हो कि मैं ट्रेड करता हूं तो ट्रेड करने पर जो आपको प्रॉफिट हुआ, मान लीजिए आपने एसबीआई में ट्रेड किया तो ट्रेड किया, आपको एसबीआई की तरफ से प्रॉफिट हुआ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। दूसरी बात है, क्या सेबी ये रूल लगाने वाला है? आइए आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर देता हूँ। एंड टर्म एंड कंडीशन ये रहेगी कि ये रूल बना कौन रहा है, जिसके ऊपर इंजाम है किस बात के, लाइक आप खुद समझ सकते हो, सेबी चेयरपर्सन पे इंजाम है। प्लस अभी तो नई खबर जो है उसको देखकर मैं खुद हैरान हूं कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर भी एक पर्टिकुलर गेम प्ले करती हैं जिसके अंदर पूरा पैसा, फोकस जो है ना वो पैसे पर है। <clears throat> मैं आज तक मान के चलता था कि लोगों के अंदर इथिकल वैल्यूज होती है। मैं अभी तक भी ये मानकर चलता था कि इथिकल वैल्यूज पैसे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। बट अगर जैसा मैं आसपास की न्यूज़ देख रहा हूँ, जैसा एनवायरनमेंट देख रहा हूँ, मेरे भाइयों मैं आपको भी यही बात बोलना चाहूँगा, जितने भी ट्रेडर्स बनना चाहते हो, f&O trading करना चाहते हो, फ्यूचर डेरिवेटिव में वर्क करना चाहते हो, प्रोफेशनल वर्क में उतरना चाहते हो, तो आप ये चीज़ समझ लीजिए कि सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे नंबर वन पे जो चीज़ आती है ना, अभी देखकर आप देखो, मैं ये अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूं, मैं समझाना ये चाहूंगा कि ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इसके अंदर क्या यहां पर आपका ही फायदा होगा या बड़े प्लेयर्स का फायदा होगा, वो सारी डिटेल में समझाने वाला हूं। बट ध्यान रखो, नंबर वन यहां पर क्या आता है, नंबर वन आता है पैसा। जैसा कि आप कंडीशन देख रहे हो सेबी चेयरपर्सन की, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर की, हमारे प्रधानमंत्री जी की, हमारे बड़े बड़े ऑफिशियल्स की, सबकी आप कंडीशन देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि वो एक जगह पे आके चुप हो जाते हैं, वो है गांधी जी। दूसरी नंबर पे आती है उनकी क्या, इथिकल वैल्यूज, कि भाई हम बहुत अच्छे इंसान हैं। अब बात आ जाती है, ये तो आप कहेंगे कि आप पॉलिटिकली घूम रहे हो, नहीं मेरे भाई, यहाँ पर आप पीछे से ध्यान से देखो, ये पूरी एक पिक्चर क्रिएट की जा रही है। फाइनेंस मिनिस्टर जी आती हैं और कहती हैं कि F&O trading is not for like trading for retail trader, या फिर कह सकते हो आम जनता के लिए नहीं है। एक पूरी पिक्चर क्रिएट की गई कि f&O trading के अंदर कुछ इस तरह से किया जाए, ठीक। देन करने के बाद में अब f&O trading के ऊपर डाटा लाया जा रहा है जो कि सेबी की तरफ से लाया जा रहा है, जिस पर मैं तो बिल्कुल भी यकीन नहीं करना चाहता। आप एक बात बताइए, अगर सौ रुपए मार्केट में है और 90% लोग नुकसान करा रहे हैं, तो जो 10% पैसा कमा रहे हैं उनके बारे में तो बताइए कि वो 10% है कौन। सोचने की बात आती है। यहां पर पूरे तरीके से एक बड़े वाले नंबर पर स्कैम चल रहा है, उस स्कैम को समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, जिसके तहत लाइक हाई प्रोबेबिलिटी ये है कि ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस की ड्रामेबाजी है ना, ये कुछ ही दिन चलने वाली है। इनको वापस इसको रिटर्न करना ही पड़ेगा। ये एक तारीख से रूल्स एंड रेगुलेशंस आएंगे जिसके अंदर गेम खेला गया है। मैं आपको गेम समझा देता हूं गेम क्या है। देखो मेरे भाइयों, नॉर्मली होता क्या है, नॉर्मली होता यह है कि एक आम आदमी है, मैं इसको हटा देता हूं, यहाँ पे चलता हूं, बिकॉज जब जब मैं इस न्यूज को देखूंगा देन थोड़ा और लाइक कंफ्यूज होगा। यहाँ पे चलते हैं। यहाँ पे क्या है, सबसे पहली बात एक आम आदमी है। आम आदमी क्या करता है बेचारा, वो नौकरी करता है। नौकरी करके क्या क्या करता है, वो अपने टाइम को सेल करता है और उसको क्या मिलते हैं, पैसे।
अब उस पैसे को वो कहां पे रखता है? बैंक्स में। बैंक में पैसा रखता है। बैंक में दो तरीके से पैसा रखता है, तो बेचारा वो एफडी करा देता है या नॉर्मली उसमें अपने अकाउंट में डाले रखता है। बैंक का रूल होता है कि भाई आपने बैंक में चाहे एक करोड़ रखो चाहे दस करोड़ रखो, पाँच लाख तक आपका सेफ है, जो कि इंश्योरेंस तौर पे मिलता है बैंक की तरफ से, आपसे साइन करा लिया जाता है जब आप बैंक अकाउंट खोलते हो। बाकी पैसे में कुछ अमाउंट वो सेफ्टी पर्पज के लिए रखते हैं और बाकी पैसे को क्या करते हैं, वो लोन पे निकाल देते हैं। ठीक, अब लोन किसको मिलेगा? मान लीजिए एसबीआई बैंक है, एसबीआई सरकारी बैंक है, तो पीछे से हमारी फाइनेंस मिनिस्टर जैसी जो ऊपर की हायर अथॉरिटीज होंगी मे बी, वो क्या करेंगे, वो एक बिजनेसमैन को बोलेंगी कि मालिक, एसबीआई को बोलेंगी जाओ आप इनको लोन दे दीजिए। बिजनेसमैन आते हैं और आपसे लोन ले लेते हैं। वो लोन लेकर कहाँ जाता है? उनके बिजनेस में लग जाता है एक्चुअल में। और फिर वो उसी बिजनेस से आपको क्या दे रहे हैं, आपको वो नौकरी दे रहे हैं। नौकरी के बदले क्या लेते हैं, आप पैसा लेते हैं। तो एक्चुअल में पूरा एक इकोसिस्टम चल रहा है। बहुत अच्छी बात है। क्या ये इकोसिस्टम ब्रेक नहीं होगा? सोचने की बात आती है। अगर f&o रूल इंप्लीमेंट होते हैं तो एक बात बताइए कि जो नाइंटी परसेंट आप कह रहे हो लोग नुकसान करा रहे हैं और टेन परसेंट लोग प्रॉफिट कमा रहे हैं, आप इन नाइंटी परसेंट का ये डाटा प्रोवाइड कीजिए कि नाइंटी परसेंट लोगों में मैक्सिमम लोग कौन है जो ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं और टेन परसेंट लोगों में वो लोग हैं जो मेनली ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं। एंड ये लोग कौन हैं? ये लोग हेज फंड्स हैं, ये लोग सिंगापुर बेस्ड वो कंपनीज हैं जहां पर हमारी सेबी चेयरपर्सन भी पैसा लगाती हैं। तो आप समझ सकते हो कि ये लोग पैसा कमा रहे हैं। आप ये डाटा डालिए कि मेनली ऑप्शन सेलिंग करने से पैसा बनता है। आप ऑप्शन बाइंग को लाइक बताइए कि ऑप्शन बाइंग करने से क्या प्रॉब्लम होती है, किस तरीके से लॉसेज होते हैं। ये डाटा भी एक तरह से फेक दिखाई दे रहा है। फेक क्यों दिखाई दे रहा है आप खुद समझ सकते हो। एक पूरी की पूरी सीरीज है जिसके तहत दिखाया जाता है कि देखो भाई f&o trading में लॉस होता है, लॉस होता है और लॉस होता है, प्रॉफिट तो किसी को होता ही नहीं। आप खुद सोचो जब सौ रुपए यहां पर मार्केट में हैं तो नब्बे रुपए जब लॉस हो गए इस इंसान के, तो वो नब्बे रुपए गए किसके पास है? कहीं तो गए होंगे ना। ये बात क्यों शेयर नहीं की जाती? अब मैं आपको लॉजिक पहले भी समझा चुका हूं कि जो बड़े प्लेयर्स हैं वो यहां पर बैठे हुए हैं, ठीक है। यहां पर कौन-कौन है? बैंक्स हैं, ठीक। यहां पर कौन-कौन है? म्यूचुअल फंड्स हैं, ठीक। यहां पर कौन-कौन है? बड़े-बड़े हेज फंड्स, जहां पर लाइक सेबी चेयरपर्सन जैसे लोगों का, बड़े-बड़े लोगों का पैसा होता है, हेज फंड्स, ठीक। इन लोगों के पास करोड़ों में नंबर्स होते हैं, करोड़ों में पैसा होता है। तो यहां पर ध्यान दीजिए, ये लोग कर क्या रहे हैं? ये लोग कर रहे हैं मेरे भाई ऑप्शन सेलिंग। यहां पर आम जनता जो बेचारा जिसने यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर देखा या फिर उसने देखा कि भाई उसको तो बचपन से एक चीज दिखाई जाती थी, सरकारी नौकरी कर लो, प्राइवेट नौकरी कर लो, लाइक दुकान खोल लो, मजदूरी कर लो, ये ये उनके ऑप्शंस थे जो कि आम जनता के सामने, आम बच्चे के सामने दिखाई जाते हैं, ठीक है। आम बच्चे के सामने ये चीजें आती हैं। अब उसको दिखाई दिया यूट्यूब पर, उसने बोला ऑप्शन बाइंग करेंगे हम, तो ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, मैंने पांच हजार रुपए की प्रीमियम खरीदी तो पांच हजार ही मेरा मैक्सिमम लॉस हो सकता है। आप इस इंसान को एजुकेशन ना देकर उसको इस जगह से रिस्ट्रिक्ट करेंगे, ऐसा मैं मान ही नहीं सकता। क्यों नहीं मान सकता, मैं आपको बताता हूं कि जब ये पांच हजार की प्रीमियम बाय करता है ना मेरे भाई, तो यहां पर जो ये ऑप्शन सेलर है, ये जो बड़ा प्लेयर है जो एक्चुअल में बार बार प्रॉफिट कमाता है, इसको ये पांच हजार जाते हैं। आप एक बात सोचिए कि एक ऑप्शन बायर अगर वो पांच हजार रुपए की प्रीमियम को बाय करता है, उसके लॉस होने के चांस है कितने? उसके लॉस होने के चांस है सिक्सटी सिक्स परसेंट उसको लॉस होगा। थर्टी थ्री परसेंट क्या है उसके चांस, उसको प्रॉफिट होने वाला है। ठीक, ये ऑप्शन बायर है बेचारा। यहां पर क्या है, आप देखो ऑप्शन बायर के लिए कोई रूल चेंज ही नहीं हुआ है मेरे भाई। ऑप्शन बायर के लिए क्या है, ऑप्शन बाइंग के लिए प्रीमियम लगती है, आप प्रीमियम पे कीजिए, आराम से बाय कीजिए। अब बात आ जाती है ऑप्शन सेलिंग। मेरे पास जितने भी लाइक मेरे क्लाइंट्स हैं वो कोई भी ऑप्शन बाइंग नहीं करता, मैं सच बता रहा हूँ। रीजन क्या है उसके पीछे? रीजन पता होना, कारण कि आपको पता लग गया कि ये पैसा धीमे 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 ऑप्शन बाइंग जिसने किया है उसकी जेब से निकल के ऑप्शन सेलिंग वाले की तरफ आ जाएगा। बट ऑप्शन बाइंग जिसने किया है उसको केवल पांच हजार देने होंगे। जो ऑप्शन सेलिंग कर रहा है उसको ये पांच हजार कमाने के लिए अप्रोक्स मान सकते हो कि एक लाख रुपए पे करने पड़ेंगे जो ब्लॉक हो जाएंगे। ठीक है, हैजिंग करेगा वो, जो भी चीजें करेगा उसके एक लाख रुपए ब्लॉक हो जाएंगे। तो आप सोचो वो एक लाख लगा के पांच हजार कमाना चाहता है और ये पांच हजार लगा के ये कहता है पांच हजार और आ जाए। ठीक, यहां पर कमी एजुकेशन की है। ठीक, चलो जी नेक्स्ट स्टेप। अब ऑप्शन सेलिंग जो कर रहा है इंसान, उस इंसान के पास में पैसे की कोई कमी नहीं है, बिकॉज वो कौन है, जहां पर लाइक बड़े बड़े हेज फंड्स होते हैं, जहां पे हमारी माधवी जी मैम जो है उनके जैसे लोगों का, बड़े बड़े लोगों का पैसा लगा रहता है। सिंपल सी बात आती है। तो ये बातें हम लोगों को कोई बताता क्यों नहीं है? रीजन ये है कि जो बताने वाली मीडिया है वो हमें ये बात बताना ही नहीं चाहती। सो उस पर्टिकुलर कंडीशन में हम लोगों को ये बात समझ में आती है कि सब जगह पर घूम फिर करना बेवकूफ जो बनाया जाता है वो रिटेल ट्रेडर का ही बनाया जाता है। डाटा ये शो कर दिया जाता है कि 89% लोग ना लॉस कर रहे हैं और 11% लोग जो हैं वो प्रॉफिट कमा रहे हैं। ठीक है, और लॉस करने वाले लोग कौन है भाई? लॉस करने वाले वो लोग हैं जो अनप्रोफेशनली वर्क कर रहे हैं और वो लॉस कराएंगे भी। trading एक ऐसा ही बिजनेस है, एक्चुअल में आप और मैं सब लोग ट्रेड ही कर रहे हैं। रियल लाइफ में भी हम अपने टाइम वैल्यू के बदले कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ रिसीव करते हैं, पैसे के रूप में हो सकता है या कोई भी फेवर हो सकता है। सो हम भी तो ट्रेड कर रहे हैं ना। तो 89% लोग जो लॉस करा रहे हैं उनमें से मैक्सिमम जनता ऑप्शन बायर है। ये बात लिख लीजिए, ये बात समझ लीजिए। और जो यहाँ ये प्रॉफिट कमा रहे हैं ग्यारह परसेंट, इनमें से मैक्सिमम जनता ऑप्शन सेलर है। और ये जो ऑप्शन सेलर है ना, ये वाले जो लोग हैं, ये भी जो ट्रेड करते हैं, ये हेज करते हैं तो ऑप्शन सेलिंग भी करते हैं और ऑप्शन बाइंग भी करते हैं और पोजीशन को हेज करके चलते हैं और इस तरीके से प्रॉफिट गेन करते हैं। मैं तब इस चीज को मानता, लाइक मैं आपको बताना चाहूंगा, बारह तेरह की बात है, उस पर्टिकुलर टाइम पर ऑप्शन सेलिंग दो दो हजार रुपए में हुआ करती थी। दो से तीन हजार में आप निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर ऑप्शन सेलिंग करने के लिए कैपेबल हुआ करते थे, आई थिंक निफ्टी के अंदर। सो उस पर्टिकुलर कंडीशन में आप समझिए ये दो से तीन हजार कब दो लाख रुपए बन गए, आप ये बात समझिए क्यों, क्योंकि लोगों को अवेयरनेस आनी चालू हो गई थी कि पैसा ऑप्शन सेलर में बनता है। अब ऑप्शन सेलर अगर आम जनता बन जाएगी तो आम जनता की जेब से पैसा कैसे निकाला जाएगा? आम जनता को आम रखने के लिए ये पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम है, जिस इकोसिस्टम को सेबी हो, फाइनेंस मिनिस्टर हो, हमारे प्रधानमंत्री हो, किसी भी दुनिया के कोई भी प्रधानमंत्री हो, वो इस इकोसिस्टम को खराब नहीं होने देंगे कि आप बेसिकली ऑप्शन बायर को रोक दीजिए ताकि ये लोग नुकसान ना कराएं, यहाँ पे बैरियर लगा दीजिए। अब क्या है, मैं तो बोलूंगा उल्टा ऑप्शन बायर की बैंड बजाने की तैयारी कर दी गई है। कैसे? अभी निफ्टी का मान लीजिए लॉट साइज 15 का होता है, तो भाई 15 गुना जो भी प्रीमियम है, मान ले 10 पॉइंट की एक प्रीमियम है, तो मुझको अभी 150 रुपीज पे करने पड़ते थे और मुझे मैक्सिमम 150 का नुकसान हो सकता था। क्लियर? अब बात आ जाती है, इसको अगर मैं लॉट को बढ़ा देता हूं कि मैं बोलता हूं कि एक लॉट 150 क्वांटिटी का होगा, तो उस कंडीशन में वही प्रीमियम पर मुझे 1500 रुपए की वो प्रीमियम खरीदनी पड़ेगी। अब क्या हुआ इससे भाई, आप सोचो, खरीदनी पड़ेगी, उसको 1500 रुपए लगेंगे। अभी क्या है, यहां पर उसको 150 में उसको समझ में आता कि मैं लॉस में जा रहा हूं, मुझे ऑप्शन बाइंग नहीं करनी। अब वो जल्दी लॉस में जाएगा। कैसे जाएगा? आपने उसको ना चाहते हुए भी उसकी क्षमता से 10 गुना बड़ी प्रीमियम को खरीदने के लिए मजबूर कर दिया। अब आप कहेंगे कि ये ऑप्शन सेलर है, इसके लिए भी तो प्रॉब्लम हो गई, पहले ये 15 की क्वांटिटी में सेल करता था, अब ये 150 में करेगा। मेरे भाई, जो ये ऑप्शन सेलर था इस पे तो बड़ा बड़ा पैसा था, ये तो ऑलरेडी मान लीजिए 15,000 क्वांटिटी में करता होगा ऑप्शन सेलिंग, तो इसको कोई कद्दू फर्क नहीं पड़ा, बिकॉज इसके लिए क्या फर्क पड़ा सोचो। ये अभी बेसिकली पहले 1000 लॉट में काम करता था, अभी ये 100 लॉट में काम करेगा, इसका हिसाब तो उतना ही बैठ गया ना। आपके लिए प्रॉब्लम हो गई कि अब आपकी जेब से दबाकर पैसा बाहर जाएगा, और बाहर किसके पास जाएगा? बड़े बड़े हेज फंड हो गए, बड़े बड़े बैंक्स हो गए। बैंक्स आपके द्वारा दिया गया जो पैसा आपने बैंक में डिपॉजिट कराया हुआ है, उस डिपॉजिट डिपॉजिट पैसे को लोन पर देता है, बड़े बड़े प्लेयर्स को देता है, और वो लोग ऐसे करके गेम खेलते हुए आपका पोपट बना देते हैं। तो ये तरीका हुआ यहां पर पूरे तरीके से फुल प्रूफ स्कैम जिसको बोला जा सकता है। तो सेबी के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस ये आ रहे हैं ना, ये रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, ये आम जनता को लूटने की प्री डिफाइंड प्लानिंग है। कैसे, मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया। पहले एक इंसान जो नया नया आता है वो इंसान टेस्टिंग करने के लिए ऑप्शन बाइंग करता है। अब f&o के अंदर अगर सबको नुकसान ही हो रहा है तो मेरे भाई ये तो बता दो कि प्रॉफिट किसको हो रहा है, वो भी तो काउंट करा दो कि आपके बड़े बड़े जो हेज फंड्स हैं उनको प्रॉफिट होता है, वो हेज फंड को मैनेज कौन करता है, उसके अंदर पैसा किसका लगा होता है। कमाल की ही बात है कि आम जनता का ही एंड टाइम पर आकर बैंड बजाया जाता है और वो बच भी रहा है। तो मेरे भाई जो लोग सोच रहे हैं कि आने वाले टाइम में इंडिया सेफ एंड सिक्योर रहने वाला है रहने के लिए, या फिर हम तो यहाँ पे बिजनेस कर पाएंगे, तो आप न्यूज़ देख लीजिए, न्यूज़ क्या चल रही है, ठीक है। जिस देश के अंदर लाइक कह सकते हो बड़े बड़े पोस्ट पे बैठे हुए लोग जो हैं वो भी करप्ट हों, तो उस कंडीशन में उस देश का क्या हाल होगा आप हिसाब भी नहीं लगा सकते। और रही बात आपकी, अभी आपका हाल इतना बुरा है तो आने वाली जनरेशन का हाल क्या होगा, उनके लिए कटोरा तैयार करके जाना। अगर ऐसी ही कंडीशन बनी रहती है तो उसको कटोरा ही लेना पड़ेगा, उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं होगा। अब अगर यहां पर मैं कहता हूं कि यहां पर रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज होते हैं कि मार्जिन बदल जाएगा, मार्जिन कद्दू बदला, आम जनता के लिए बदला, बड़े प्लेयर्स के लिए क्या बदला, उसके पास तो ऑलरेडी बहुत पैसा है, उसको कद्दू फर्क नहीं पड़ता।
बदला किसके लिए? ये आम जनता के लिए जो लॉस में थी ना, अब वो और भी ज्यादा लॉस में जाएगी। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे एसटीटी बढ़ा दी गई है, तो ये बेचारा जो लॉस में था अभी तो इसको वही लॉस होता था जो लॉस दिख रहा है, अब बेटा तो टैक्सेस एंड चार्जेस भी पे करो, ठीक है। गलती से इस बेचारे ने पैसे कमा लिए तो बेटा टैक्स पे कर देना। सिंपल सी बात आती है। मेन जो लॉस कराया जा रहा है इनका जानबूझ के लॉस कराया जा रहा है, इस बात को ध्यान रखिए। अब बात आती है इस चीज का सॉल्यूशन क्या हो सकता है। सॉल्यूशन बड़ा सिंपल सा है, या तो आप trading छोड़ दो, ठीक है, सिंपल सा सॉल्यूशन क्या है, या तो आप trading को छोड़ दो वरना आप देश को छोड़ दो। आप कहोगे बड़ी अजीब बात कर रहे हो मेरे भाई, मैं वही इंसान हूं जो अपनी हर वीडियो के अंदर बोला करता था कि आरबीआई अप्रूव्ड पेयर में काम कीजिए, सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर में काम कीजिए। ये तब तक की बातें थी जब तक इन दोनों संस्थाओं पर मेरा और आपके द्वारा लाइक कह सकते हो भरोसा था। क्या आपको इन दोनों संस्थाओं पर किसी भी तरीके का कोई भरोसा है? आप नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आप इंडिया में रहकर trading करना चाहते हो तो या तो आपके पास में करोड़ों में पैसा होना चाहिए ताकि आप ऑप्शन सेलिंग करते थे आपको पता ही नहीं लगता। मेन चीज, या तो आपके पास बहुत तगड़ा पैसा होना चाहिए। बट अगर आप 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए, 5 लाख रुपए से काम करना चाहते हो तो आपके लिए ऑप्शंस को यहां पर बिल्कुल खत्म करने की प्लानिंग की जा रही है, वरना आपको जानबूझकर मोटिवेट किया जा रहा है कि बेटा कभी तुम 15 लॉट में 15 क्वांटिटी का एक लॉट हुआ करता था, अब बेटा हम क्या करेंगे इसको बढ़ा के 5 गुना कर देंगे। अब जबरदस्ती आपको बड़ी क्वांटिटी में एंटर करना है ताकि अभी तो आपका जो पैसा था बड़े प्लेयर के पास में जाता था एक साल में, धीमे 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 बड़े प्लेयर के पास जाया करता था, तब आपको अकल आ जाती थी। अकल आने पर आप क्या करते थे, आप शिफ्ट कर देते थे पार्टी। आप कहते थे अभी मैं ऑप्शन बायर था भाई सीखने के लिए, मुझे पता लग गया कि यहाँ पे लॉस होता है, अब मैं बन गया ऑप्शन सेलर। अब ऑप्शन सेलर बन गया, अब ऑप्शन सेलर के पास उतना पैसा नहीं है बिकॉज उसने ऑलरेडी नुकसान करा लिया। तो ये एक पूरी पूरी प्री डिफाइन स्ट्रैटेजी है जो आम जनता का बेवकूफ बनाने के लिए यहां पर लाई जा रही है। ये बात दिमाग में बिठा लीजिए, जिसको समझ में नहीं आ रहा ना वो दुनिया का सबसे बड़ा पोपट है इस पर्टिकुलर कंडीशन पर आकर। आप यहां पे खुद समझिए कि अभी आपको 15 की क्वांटिटी में काम करने के लिए मिलता है, आप एक साल तक सर्वाइव कर पाते हो। अब आपको 75 की क्वांटिटी में काम करने के लिए मिलेगा, आप एक महीने में ही दम तोड़ दोगे और एक महीने में आपको एक्सपीरियंस क्या आएगा, trading is not good for me. ठीक है, trading तो एक अच्छा करियर नहीं बन सकता, trading में तो हमेशा लॉस ही होता है, क्योंकि मेरे पड़ोसी के पड़ोसी के पड़ोसी का भी लॉस हुआ हुआ है, तो हम हमारा कैसे प्रॉफिट हो सकता है। एक महीने में आप क्या कद्दू एक्सपीरियंस गेन करोगे मेरे भाई, सोचने की बात आती है। और ये लोग यही तो चाहते हैं कि आप जल्दी जल्दी जाओ, नए नए आएंगे, पुराने वाले जाएंगे और पुराने वाले फिर यहां से निकलकर यहां शिफ्ट नहीं हो पाएंगे। और यहां मेनली जो मोनोपोली बनी रहेगी वो किसकी रहेगी, बैंक्स की रहेगी। ठीक, बड़े बड़े म्यूचुअल फंड की रहेगी, जहां पे बड़े बड़े पॉलिटिशियंस एंड हमारे कुछ बहुत अच्छे वाले ऑफिशियल्स हैं जो बहुत ईमानदारी से काम करते हैं, उनका पैसा वहां पे रखा रहता है। सो उस पर्टिकुलर कंडीशन में वही लोग बार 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 पैसा कमाते रहेंगे। और मैं शर्त लगा के बोल सकता हूं, जैसे ही ये फुलफिल कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में कोई न्यूज नहीं आएगी। कैसी न्यूज? ये वाली न्यूज के कितने परसेंट लोग प्रॉफिट कमाते हैं और कितने परसेंट लोग नुकसान कमाते हैं शेयर मार्केट के अंदर। ये पूरा का पूरा एक प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है कि आपको पहले दिखाया जाए, आपके पेरेंट्स तक खबर पहुंचाई जाए कि f&o trading में तो बहुत नुकसान होता है और हम आपके बच्चे को बचाने के लिए ना अभी हम पंद्रह का लॉट हुआ करता था, अब ना उसको हम पिछहत्तर कर देंगे ताकि आपका बच्चा जल्दी बर्बाद हो जाए और फिर वो बर्बाद होने के बाद में वापस घूम जाए। कहाँ घूम जाए? वो जाए नौकरी करने के लिए कि पप्पा ने नौकरी किया तो मेरे खानदान ने किसी ने बिजनेस नहीं किया तो मैं कैसे बिजनेस कर सकता हूं। तो ये वाली स्ट्रेटजी एक्चुअल में यूज की जा रही है और ये मुझे क्यों दिखाई दे रही है आप खुद समझ सकते हो, बिकॉज इतने टाइम से काम कर रहे हैं। trading को ईजी बनाना चाहिए। trading को इजी बनाने का मतलब होता है एजुकेशन देनी चाहिए। एजुकेशन क्या है? आप जिस तरीके से लाइक कॉलेजेस में एजुकेशन दे रहे हो, आप ऐसी एजुकेशन कर दीजिए। आप बताइए लोगों को कि trading एक प्रोफेशन है। हम इंडिया की बात रोते हैं ना कि इंडिया में रहकर हम ये कर रहे हैं, भाइयों चाइना में और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर क्रिप्टो trading करने के ऊपर क्लासेस चलती हैं, कोर्सेज छोड़ो पूरे कॉलेजेस बन चुके हैं। और हमारे यहाँ पे इंडिया में हाल ऐसा है कि क्रिप्टो trading को तो छोड़ो, यहाँ पे नॉर्मल trading करने वाला इंसान भी मूर्ख कहलाता है। सिंपल सी बात आती है, एक छोटा सा लाइक एक नौकरी ले लीजिए आप सरकारी, एक छोटी सी पानी पिलाने वाली नौकरी ले लीजिए तो वहां आपको ज्यादा वैल्यू मिल जाएगी। आप अपने आप को ट्रेडर बताएंगे तो ऐसा फील किया जाएगा कि आ गया हमारे मोहल्ले का जुआरी। तो ये तरीका है यहाँ पर काम करने का। तो मेरे हिसाब से अगर ये रूल आते भी हैं तो बहुत ही जल्दी इनको वापस लेना ही लेना पड़ेगा। कारण इसके पीछे बड़ा सिंपल सा है कि सरकार अपनी किरकिरी इससे ज्यादा नहीं करा सकती। सिंपल सी बात है। अभी का टाइम ऐसा है, अगर ये चीजें पहले की जाती ना, सरकार कभी भी नहीं बनने वाली थी, ये बात ध्यान रखिए। बिकॉज trading एक ऐसा बिजनेस है जिसके अंदर लाइक एक इंसान पैसा कमाता है, एक गवाता है, यही तो रूल है ना। सिंपल सी बात आती है, अगर आप कहने लगे कि भाई हम ना यूपीएससी देखते हैं, यूपीएससी में क्या होता है, लाइक 99.99% लोग जो है ना फेल हो जाते हैं और 0.001% लोग जो हैं वो सक्सेसफुल हो पाते हैं। भाइयों यूपीएससी में भी जो एग्जाम आप देते हो ना, उसका सक्सेस रेशियो विन रेशियो ये है और लॉस होने के चांस ये हैं। ठीक, शेयर मार्केट की बात करूं तो 89% लोग लॉस कराते हैं, मैं एग्री करता हूं। 11% लोग जो हैं वो प्रॉफिट कमाते हैं। अब आप मुझे बताइए कि यूपीएससी का एग्जाम देकर आप अपना क्या लॉस करते हो? आप अपना टाइम भी लॉस करते हो, आपकी फैमिली का भी टाइम लॉस होता है, आप अपना पैसा भी लॉस करते हो। ठीक, किस चीज की एक्सपेक्टेशन में? वो वन परसेंट की एक्सपेक्टेशन में, जो कि अप्रॉक्स 180-200 सीट्स हैं जिसमें लोग रहना पसंद करते हैं स्टार्टिंग के, बाकियों को तो वो पूछते भी नहीं है। ये रियलिटी है। तो इन 180 सीट के लिए अगर 10 लाख 15 लाख लोग एग्जाम फिल कर रहे हैं और आप इसको सक्सेस काउंट कर सकते हो, तो मेरे भाई शेयर मार्केट में तो 89% परसेंट लोग लॉस कराते हैं और 11% जो कि इस सक्सेस रेशो से कई गुना ज्यादा है, ये ज्यादा बेटर हुआ या ये ज्यादा बेटर हुआ? थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है बिकॉज उन लोगों की आंखों पे जिन पे पर्दा पड़ा हुआ है, जिनको ये है कि ना जी ना, हम तो अच्छी किस्मत लेके आए, हमारा तो इन 180 में नंबर आ जाएगा। देखो, बेवकूफ़ी और समझदारी में एक छोटी सी लाइन का फर्क होता है। अगर आप अभी ये बात नहीं समझ पा रहे हो देन डेफिनेटली आप छोड़ो, आपकी आने वाली जनरेशन भी ये बातें नहीं समझ पाएगी और जब तक वो जनरेशन ये बातें समझ पाएगी आपका बेवकूफ बन चुका होगा। क्लियर? तो ये बात दिमाग में बिठा लीजिए। दूसरी बात यहाँ पे निकल के आती है, रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाने के बाद में कि f&o पे ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे। देखो, मैं ये लाना बोलना भी नहीं चाहता बिकॉज आई डोंट केयर कि हो रहा है हो जाए, नहीं होता ना हो। क्यों? क्योंकि ये रूल्स अगर आते भी हैं तो मेनली बैंड बजेगी ऑप्शन बायर की, ऑप्शन सेलर की कोई बैंड नहीं बजने वाली। उसको क्या है, मार्जिन पहले भी लगता था अब भी लगेगा। ऑप्शन बायर को वो क्या करना चाहते हैं मैं बताता हूं गेम क्या है। मान लीजिए 10 लोग हैं, 10 लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं और 10-10 क्वांटिटी में करते हैं, तो क्या था, अब 100 क्वांटिटी आपको शो हो रही है यहाँ पे कि 100 क्वांटिटी में ऑप्शन बाइंग हुई है, 10 लोगों ने की। ये लोग क्या करेंगे, ये जो क्वांटिटी बाय करने का ऑप्शन है ना उसको डिवाइड कर देंगे कि भाई 10 से डिवाइड कर दिया, ले भाई अब क्या है, अब आपको 10 लोग छोड़ो, अब यहाँ पर जो क्वांटिटी है वो 10 की जगह एक इंसान ही बाय कर रहा है। समझ रहे हो, यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ाने का मेन कारण ही ये हुआ। और रही ऑप्शन सेलर की, ऑप्शन सेलर के बारे में कोई डाटा प्रोवाइड नहीं किया जाता। आप खुद सोचिए, बड़ी बड़ी लाइक बड़ी बड़ी छोड़ो, मैं आईआईटी की बात करता हूं, आईआईटी से पढ़े लिखे लोग जो हैं वो trading में उतरते हैं। कैसे उतरते हैं? बड़े बड़े हेज फंड्स के लिए काम करते हैं, बड़े बड़े म्यूचुअल फंड्स के लिए काम करते हैं। सोचो अगर ये वाला धंधा बंद कर दिया जाए, बोला जाए ऑप्शन सेलिंग नहीं की जाएगी, केवल ऑप्शन बाइंग की जाएगी, ऑप्शन सेलिंग नहीं की जाएगी, तो ये वाले लोग क्या करेंगे? सिंपल सी बात है। और यही लोग तो लाइक हमारे लाइक बड़े बड़े मंत्रियों को रिश्वत देंगे, यही लोग तो हमारे लाइक सेबी चेयरपर्सन जैसे लोगों के साथ में काम करेंगे, तो ये तो काम नहीं बंद होने वाला है। सो काम किसको बंद करना है? ये वाले को करना है। और ये वाले को ऐसे बंद करना है कि आम जनता को फील होना चाहिए कि मैं तो आपके लिए काम कर रही हूँ जी, समझ रहे हो, मैं तो आपके लिए काम कर रहा हूँ जी, आपको पता ही नहीं चल पा रहा मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ। तो ये वाली फीलिंग लाने की कोशिश की जा रही है। इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन भाई मैं तो बड़ा सिंपल सा बोलना चाहूंगा। मेरे दिमाग में सिंपल सी चीज आ चुकी है कि इंडिया के अंदर एक से एक भ्रष्ट लोग बैठे हुए हैं। क्लियर? इंडिया में आप ईमानदारी से काम करना चाहते हो तो भूल जाओ, आपको यहाँ पे भी बुद्धि का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आपको यहाँ पर जीना है तो आपको, आप सोच रहे हो कि मैं इक्विटी मार्केट में काम करके चला लूंगा काम, नॉट पॉसिबल। आप फ्यूचर मार्केट में काम करके चला लोगे काम, नहीं, नॉट पॉसिबल। ऑप्शंस में काम करके चला लोगे, नॉट पॉसिबल। इस पर्टिकुलर ट्रैप से बाहर निकलना है ना तो आपको यहां से इन पर्टिकुलर जगहों से निकलकर शिफ्ट होना ही पड़ेगा। कहां? यहां पर।
सिंपल सी बात है, आपको यहाँ शिफ्ट होना ही पड़ेगा, बिकॉज इंडिया में आप इन जगहों पर अगर आज आपने स्ट्रैटेजी रेडी की है तो कोई ना कोई ऐसे ही सुबह सुबह उठ के आएगा सेबी चेयरपर्सन कि आज कुछ तूफानी करते हैं, और वो तूफान लाएगा और आपकी पूरी स्ट्रैटेजी की बैंड बजा देगा जो आपने चार साल पाँच साल मेहनत करके बनाई होगी। आप ऐसी जगह पर फोकस कीजिए जिस जगह पर यहाँ पर इन मैम का या कोई सर भी आ जाए उनका कोई बस ही ना चले, समझ रहे हो? तो यहाँ पर फोकस कीजिए। मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पे ये रहना चाहिए कि रिटेल ट्रेडर का बेवकूफ़ बनाया जाता है। जल्द से जल्द अपने कैपिटल को इतना बड़ा बनाइए कि आप इस जगह पर शिफ्ट होकर तसल्ली के साथ काम कर पाएं और यहाँ पर होने के बाद में आप मल्टीपल कंपनीज में मल्टीपल जगहों पर आप इन्वेस्टमेंट कर पाएं। लोगों को लाइक नौकरी की बात की जाए ना, जॉब की बात की जाए, जॉब करने के लिए वो तैयार है। लाइक मान लीजिए एसबीआई के अंदर कोई काम कर रहा है, भाई वो ऐसे कलाकार है कि उनको एसबीआई के शेयर्स का प्राइस नहीं पता होता। ऐसे ऐसे कलाकार भी हैं वहां पर जो सरकारी नौकरी में एंटर कर चुके हैं केवल इसलिए कि तसल्ली इस बात की है कि मैं साठ साल तक जब तक बुढ़ा हूंगा तब तक इसी चेयर पे बार बार आके काम करता रहूंगा। साठ साल बाद मुझे पेंशन मिले ना मिले मुझे नहीं पता, मेरा पेंशन फंड मेरा पेंशन फंड किस पर्टिकुलर कंपनी में, लाइक ए नाम से कंपनीज हैं, उन कंपनीज में घुमा दिया जाता है। मेरा पेंशन फंड, सरकारी फंड जो मेरा कटता है वो ए नाम की कंपनीज में घुमा दिया जाता है। आधा लाइक यहाँ पे उस पर्टिकुलर कंडीशन को आप समझिए कि क्या हाल है, एक पर्टिकुलर कंपनी में घुमा दिया जाता है, तो आप समझिए कि आपका पैसा, आपकी सेफ्टी, आपका फ्यूचर कितना सेफ है। सो, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है आपको अपनी बुद्धि का उपयोग करना है, उन चीज़ों पे काम करना है जो चीज़ बंद ना होती हो। उनमें से एक चीज़ आ जाती है मेरे भाई, ये गोल्ड। आप इस चीज़ के अंदर फोकस कर सकते हो। मेन चीज़ क्या है कि आपको यहाँ पर सेफ एंड सिक्योर फील हो, प्लस आप जो अपना रूल्स एंड रेगुलेशंस की बातें हैं, यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस बार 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 चेंज नहीं होते। सबसे अच्छी बात ये है कि सुबह सुबह सोकर उठे, पता लगा कि नया रूल आ गया भाई सेबी की तरफ से। सो ये ड्रामेबाजी यहाँ पर नहीं होती। सो इसी तरीके से लाइक अगर आप करना चाहते हो तो यहाँ पे फोकस कीजिए। रही बात इन रूल्स एंड रेगुलेशंस की, मेरे भाई ये ज़्यादा दिन चलने वाले नहीं है। और रही बात f&o trading, क्या कमोडिटी मार्केट पे भी इंप्लीमेंट होगी ये वाला रूल? नहीं, कमोडिटी मार्केट में जो सेगमेंट है, जो पर्टिकुलर लाइक यहाँ पे कह सकते हो सेगमेंट के अंदर जो लॉट साइज है वो उतना ही रहने वाला है। ये मेनली जो यूज़ किया जा रहा है इक्विटी फ्यूचर्स के लिए एंड निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए यूज़ किया जाने वाला है। तो यहाँ पर कमोडिटी मार्केट का इसमें कोई भी लेना देना नहीं है। एंड काफ़ी लोग कह रहे हैं कि यूएसडीएनआर के बारे में क्या हुआ, भाई आप खुद हिसाब लगाइए, जिस देश के अंदर लाइक करप्ट लोग बैठे हों, जिस देश के अंदर ऐसे लोग हों जिनकी लाइक कह सकते हो इतनी किरकिरी होने के बावजूद भी वो अपनी सीट पर बैठे हों, तो आप खुद हिसाब लगा सकते हो कि उस देश में क्या तरीके से काम होने वाला है। आंसर है नो।
सिंपल भाई देखो यूएसडीएनआर चले तो बहुत अच्छा, ना चले तो कोई फर्क नहीं पड़ता, सिंपल सी बात आती है। बिकॉज रियलिटी पता लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, मुझे पता लग चुका है, आपको भी पता लगना ज़रूरी है। सो इसी वजह से फोकस कीजिए, बिकॉज आपको अपनी फैमिली सर्वाइव तो करनी है ना, सिंपल सी बात है, आपको आगे कंटिन्यू काम तो करना ही है, आपके पास कोई स्किल्स है उस स्किल को ख़राब थोड़ा ना जाने दोगे आप दूसरे के डिसीजन के कारण। तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि ऐसी चीज़ों में काम कीजिए, लाइक Forex market में उतरिए जहाँ पर इन लोगों का कोई बस ही ना चलता हो। बिकॉज इंडिया के अंदर दो ही चीज़ें रह गई हैं, या तो आप नौकरी कर लो, वो भी नौकरी में भी ड्रामे हैं, प्राइवेट कर लो या सरकारी कर लो, या तो आप कटोरा लेकर मंदिर के बाहर बैठ जाओ, भीख मांगो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, उस पर इनकम टैक्स भी नहीं लगेगा। ये लोग यही समझाना चाहते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ में वीडियो बंद करते हैं एंड लेट्स सी क्या यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशन लगाते हैं और क्या उसका इम्पैक्ट आता है। देखते हैं रिटेल ट्रेडर की कितनी भलाई होती है। नेक्स्ट टाइम जो डाटा आएगा सेबी की तरफ से उसमें बताया जाए कि सिक्सटी परसेंट रिटेल ट्रेडर को हुआ प्रॉफिट, फोर्टी परसेंट है अभी भी लॉस में, बट जल्द ही हम क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट रिटेल ट्रेडर को प्रॉफिट में ले आएंगे। ये हमारी लाइक एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये चीज़ आने वाली है। सो लेट्स सी कि कैसे ये लोग काम करते हैं। किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है कि भाई हमारी जो बेबी है, ठीक, हमारी जो आरबीआई है, हमारी जो संस्थाएं हमारे लिए काम कर रही हैं, आपको इनका काम कैसा लगा नीचे तारीफ करके ज़रूर बताना। मैं भी जानना चाहूँगा कि इनका काम मुझे ही पसंद आ रहा है या आपको भी पसंद आ रहा है, तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों।